प्रतिरक्षण या प्रतिरक्षीकरण क्या है, टीकाकरण क्यों किया जाता है, टीका किस तरीके से काम करता है और इस टीकाकरण का क्या महत्व है, आइए देखते हैं। प्रतिरक्षण या प्रतिरक्षीकरण क्या है? किसी वैक्सीन या टीके का उपयोग करके शरीर की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाना, जिससे भविष्य में शरीर के अंदर या तो सूक्ष्म जीवों का प्रवेश रोका जा सके या उन्हें खत्म किया जा सके। तो शरीर में रोगों से लड़ने की इस क्षमता का विकास करने की प्रक्रिया को प्रतिरक्षीकरण कहते हैं। मतलब क्या है कि जब हम किसी वैक्सीन या टीके का उपयोग करते हैं, शरीर में किसी वैक्सीन या टीके को दिया जाता है और उससे शरीर की उस प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं, जिससे भविष्य में क्या होगा कि अगर संबंधित बीमारी का अगर कोई रोगाणु प्रवेश करेगा तो उससे लड़ने के लिए शरीर पूरी तरीके से तैयार रहेगा। तो ये जो पूरी प्रोसेस है इसे हम कहते हैं प्रतिरक्षीकरण। अब इसमें क्या है कि प्रतिरक्षीकरण कैसे होता होगा, तो एक्चुअली क्या है, हमारे शरीर में जो हमारा प्रतिरक्षा तंत्र है, जिसको हम इम्यूनिटी सिस्टम कहते हैं, वो 24 आवर रोगाणुओं से लड़ता रहता है और इसे ही हमें, इसे हम शरीर की क्या बोलते हैं, प्रतिरोधक क्षमता भी कहते हैं। तो हर एक शरीर की अपनी प्रतिरोधक क्षमता होती है, कुछ कम कुछ ज़्यादा। तो इस प्रतिरोधक क्षमता का अगर विकास करते हैं टीकाकरण के माध्यम से, तो फिर वो रोगाणुओं से लड़ने के लिए ज़्यादा सक्षम हो जाता है शरीर। तो रोग विशेष से बचने के लिए इस प्रतिरोधक क्षमता का जो विकास होता है वो टीकाकरण के माध्यम से होता है। अब टीकाकरण है क्या, vaccination क्या होता है कि मैंने अभी कहा कि किसी बीमारी के विरुद्ध अगर आप प्रतिरोधक क्षमता विकसित करने के लिए दवा खिलाते हैं या पिलाते हैं या इंजेक्ट करते हैं तो उसे हम वैक्सीन या टीका कहते हैं। और ये जो प्रक्रिया है ये टीकाकरण कहलाती है। मतलब जो दवाई है उसे वैक्सीन कहेंगे, जो दवाई का जो टीका बन जाता है तो फिर उसे वैक्सीनाइजेशन की प्रक्रिया कहते हैं कि टीका लगा दिया। और वो दवा किस रूप में दी जाती है, तो पोलियो की दवा जैसे हम पिलाते हैं या इंजेक्ट करते हैं, दूसरी अन्य बीमारियों के लिए इंजेक्शन्स लगाते हैं, तो ये आपका कहलाता है vaccination या टीकाकरण।
अब टीके क्या हैं और कैसे काम करते होंगे, तो अभी हमने बात की कि ये हमारा प्रतिरक्षा तंत्र लगातार रोगाणुओं से लड़ता है और शरीर की अपनी एक प्रतिरोधक क्षमता होती है। तो क्या होता है कि हमारा जो शरीर है उसकी एक विशेषता है कि जब हमारे प्रतिरक्षा तंत्र या इम्यून सिस्टम पर कोई रोगाणु पहली बार अटैक करता है, अभी टीके की बात नहीं हो रही है, अभी हमारे शरीर की जनरल विशेषता की बात हो रही है, तो हमारा शरीर क्या करता है, उसके खिलाफ रिस्पॉन्ड करके उसको अपनी मेमोरी में रख लेता है, ठीक है ना। और जब वही मिलता जुलता रोगाणु कभी दोबारा हमारे शरीर के संपर्क में आता है तो हमारा इम्यून सिस्टम उसको पहचान लेता है, हमारा प्रतिरक्षा तंत्र उसको पहचान कर पूरी शक्ति से उसको क्या करता है, नष्ट कर देता है। ये प्रतिरक्षाकरण के नियम का आधार है, बेस है। नॉर्मली भी ऐसा हमारे शरीर में होता रहता है। अगर आपने टीका नहीं लगाया, कोई सामान्य बीमारी है, वो शरीर में उसने पहली बार अटैक किया तो शरीर अपने खुद इम्यून सिस्टम से उसके साथ लड़ाई कर लेगा और लड़ाई करने के बाद उस रोगाणु को पहचान कर रख लेगा अपने पास। जब दोबारा वो दोबारा वही रोगाणु कभी अटैक आया, संपर्क में आया, अटैक करेगा तो हमारा इम्यून सिस्टम क्या करेगा, उसको पहचान लेगा और वो उसको पूरी तरीके से क्या करेगा, नष्ट करेगा। तो ये प्रतिरक्षा के नियम का बेस है। अब इसी बेस से, इसी बेस पर हमारा टीका भी काम करता है। अब वो कैसे करता है इस पर बात करेंगे। देखिए, आप ध्यान रखिएगा कि अगर आपको प्रतिरक्षण की बात आती तो आप इतना लिख सकते हैं और थोड़ा बहुत टीकाकरण के बारे में बता दीजिएगा। तो चलिए, अब टीकाकरण का भी सामान्य नियम यही है। क्या है कि जो किसी खास रोग से बचाव का टीका, जिसको आप विशिष्ट संक्रमण कह रहे हैं ना, वो क्या होता है, शरीर में प्रवेश करता है, आप टीका लगाते हैं तो उस समय क्या होता है, शरीर को यह आभास होता है कि वास्तव में उस रोग के रोगाणु ने हमला किया है जिसका आपने टीका लगाया है। तो शरीर का प्रतिरक्षा तंत्र उसके बचाव के लिए क्या करेगा, एंटीबॉडीज़ का निर्माण कर लेगा। अब जब वो एंटीबॉडीज़ का निर्माण कर लेगा और भविष्य में अगर इस बीमारी का अगर वास्तविक हमला आपके ऊपर होता है तो प्रतिरक्षा तंत्र उसे पहचान लेगा और चूंकि शरीर में पहले से उसका एंटीबॉडीज़ हैं तो वो एंटीबॉडीज़ रिलीज़ होंगे और रोग या बीमारी से लड़कर उसको क्या कर देंगे, खत्म कर देंगे। तो ये आ, होता क्या है कि जो टीके के रूप में दी जाने वाली जो दवा होती है वो या तो रोग कारक जीवाणु या विषाणु के जीवित की क्षीण मात्रा होती है, या कई बार इन्हें मार कर अथवा अप्रभावी करके या शुद्ध किया जाकर पदार्थ जैसे प्रोटीन आदि के रूप में होती है। तो वो जो मात्रा होती है जब वो शरीर में प्रवेश करती है तो शरीर को ऐसा लगता है कि उस रोग के रोगाणु ने हमला किया है। मतलब कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि प्रतिरक्षा तंत्र को मूर्ख बनाया जाता है इस दौरान। तो वो क्या होता है कि शरीर का प्रतिरक्षा तंत्र उससे बचाव के लिए एंटीबॉडीज़ का निर्माण करके अपने पास रखता है। तो जब वास्तविक हमला होता है तो वो एंटीबॉडीज़ रिलीज़ होकर उस बीमारी को क्या करते हैं, उस बीमारी या उस रोगाणु से क्या करते हैं, उस वो जो रोगाणु है जो बीमारी खत्म बना सकता है उससे लड़कर उसको क्या करते हैं, खत्म कर देते हैं।
सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि जो टीकाकरण है वो व्यक्तिगत प्रतिरक्षा को तो बढ़ाता ही है, साथ में सामुदायिक प्रतिरक्षा को भी बढ़ाता है। अभी हम समझ रहे हैं कि जब हमें हमें कोविड नाइन्टीन या कोरोना वायरस का जो संक्रमण चारों तरफ हो रहा है तो उस समय पता चल रहा है कि ये अगर टीका होता तो सामुदायिक प्रतिरक्षा को ये बढ़ा देता। और याद रखिएगा कि टीकाकरण संक्रामक रोगों की रोकथाम की सबसे प्रभावी और सस्ती युक्ति होती है जो बचपन में ही बच्चों को दी जाती है। जैसे पोलियो की दवा की खुराक पिलाई जाती है बच्चों को बचपन से ही, तो बचपन में ही पिला दी जाती है, तो वो फिर क्या होता है कि बाद में कभी उस रोग के या उस रोगाणु के प्रवेश की कोई संभावना नहीं होती। अब प्रमुख रूप से क्या होता है, डिप्थीरिया है, कुकर खांसी है, चेचक, पोलियो, हेपेटाइटिस आदि के टीके बच्चों को क्या होते हैं, लगाए जाते हैं ताकि वो भविष्य में संक्रमण या रोग से बच सके। आजकल एक पेंटावेलेंट टीका होता है जो पांच बीमारियों से बचाता है। उसका वैक्सीन जो है वो पांच बीमारियों से, डिप्थीरिया, काली खांसी, टिटनेस, हेपेटाइटिस है ना, और हिब, ये पांच तरह के रोगों से वो बचा लेता है। साथ में क्या होता है, हमें पता है कि अभी जो बीसीजी का जो टीका होता है वो क्या करता है, बीसीजी का टीका कौन से रोग से बचाने के लिए लगाते हैं, तपेदिक या टीबी रोग से बचाने के लिए लगाते हैं। और एक और महत्वपूर्ण बात पूछी जाती है, क्योंकि ये सबसे इम्पोर्टेंट जो सबसे पहले जो टीका अस्तित्व में आया और जिसने टीके के बेसिक कॉन्सेप्ट को दिया वो था चेचक का टीका। तो चेचक एक समय बड़ी भयानक जानलेवा बीमारी थी, तो उसका टीका हमने दिया था एडवर्ड जेनर ने। और हेपेटाइटिस के कुछ वायरस जिससे पीलिया होता है वो पानी द्वारा भी संचारित होते हैं, तो उसका भी टीका लगाया जाता है। तो इस तरीके से जो टीकाकरण है, जैसे जननी सुरक्षा के पांच टीके हमें सबको पता है, जननी स्वास्थ्य सुरक्षा के अंतर्गत लगाए जाते हैं। उसमें होते हैं डिप्थीरिया होता है, टिटनेस होता है, काली खांसी होती है, बीसीजी का टीका होता है और हेपेटाइटिस ए और बी के टीके जननी सुरक्षा के तहत ही लगा दिए जाते हैं, जो बचपन में ही आ, मतलब यूँ कहें कि शिशु को ही लगा दिए जाते हैं, जो नवजात शिशु होता है उसे ही एक अंतराल के अंतर्गत उसको लगा दिए जाते हैं साल भर के अंदर अंदर। और टिटनेस का टीका तो जो गर्भवती माता होती है उसी को लगा देते हैं ताकि वो जो गर्भवती माता है उसकी और संतान दोनों की रक्षा कर सके। धन्यवाद।